सो हे गाइस, ये है Vivo V thirteen Pro five G smartphone और आज मैं आपको इसके top ten plus hidden features बताने वाली हूँ। Top thirty plus special features वाली वीडियो हमने पहले ही बना दी है, तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी, आप वहाँ से जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। आज मैं आपको इसके टॉप टेन यूनिक फीचर्स बताने वाली हूँ, जैसे कि आप ना इस फ़ोन को टैबलेट के जैसे कर सकते हैं और किसी भी एप्लीकेशन को आप टेन एक्स तक फास्ट कर पाएंगे। और ऐसा होता है ना, कुछ एप्लीकेशन स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट नहीं करती हैं, तो आप यहाँ उन्हें सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो ऐसे ही मैं आपको यूनिक फीचर्स बताने वाली हूँ, तो वीडियो का एंड तक ज़रूर देखना। चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। मेरा नाम है रोशनी, आप सभी का tech 4 Roshni में स्वागत है। गाइस, अभी आप कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे और क्लोज़ करेंगे ना, तो एप्लीकेशन जल्दी ओपन और क्लोज़ नहीं हो रही हैं। तो इन्हें फास्ट करने के लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है, देन सर्च कर लेना है डेवलपर। आपको ये डेवलपर ऑप्शन मिल गया है तो क्लिक कर देना है, बट आप सर्च करेंगे ना तो आपके में नहीं आएगा, पहले इसे इनेबल करना पड़ेगा, उसके बाद ही ये जो डेवलपर ऑप्शन है वो आता है। अब इनेबल कैसे करना है मैं आगे आपको बताने वाली हूँ। देन आपको स्क्रॉल करके नीचे आ जाना है, यहाँ मिल जाएगी विंडो एनिमेशन स्केल, तो क्लिक करके आपको यहाँ पर ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स पर कर देना है। नीचे आपको इसको भी ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स पर कर देना है। देन यहाँ भी आपको इसे ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स पर कर देना है। अब देखो, आप होम स्क्रीन पर आएंगे और किसी भी एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो एप्लीकेशन बहुत जल्दी फास्ट ओपन होगा एंड क्लोज होगा। छूते ही एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो जाएगी एंड क्लोज हो जाएगी। तो कुछ इस टाइप से आप ना टेन एक्स तक फ़ोन को फास्ट कर सकते हैं। और फ़ोन ही नहीं, आप और भी अदर चीज़ें यूज़ करेंगे तो वो भी टेन एक्स तक फास्ट चलेंगी। नेक्स्ट फीचर्स, आप इस फ़ोन को टैबलेट के जैसे बनाना चाहते हैं तो यही नीचे मिल जाएगा स्मॉलेस्ट बिट, तो क्लिक कर देना है। आपको इसे ना याद कर लेना है, ये फोर हंड्रेड ट्वेंटी को आपको याद कर लेना है, ये आगे हमें काम पड़ने वाला है। यहाँ पर आपको सिक्स ज़ीरो ज़ीरो टाइप कर देना है, देन ओके पर क्लिक कर देना है। अब देखो एक मैजिक होगा, फ़ोन के जो फ़ॉन्ट वगैरह हैं ना वो सारे छोटे छोटे हो गए हैं, जैसे विंडो या फिर टैबलेट पर होते हैं। हम यहाँ होम स्क्रीन पर आकर देखेंगे तो ये गूगल देख सकते हैं आपको ये किस टाइप से हो गया है। और मैं अभी आपको नोटिफिकेशन पैनल निकाल कर दिखाती हूँ, तो ये कुछ इस टाइप से यहाँ पर नोटिफिकेशन पैनल निकलेगा, जैसे टैबलेट वगैरह में होते हैं ना, वैसे ही आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेंगे। अब मैं आपको क्रोम को ओपन करके दिखा देती हूँ। यहाँ पर आप प्लस के निशान पर क्लिक करके मल्टीपल टैब को ओपन कर सकते हैं यहाँ से, मतलब कि जैसे टैबलेट या फिर लैपटॉप में हम मल्टीटास्किंग कर लेते हैं ना, वैसे ही आप यहाँ पर कर पाएंगे। यहाँ पर आप अलग-अलग टास्क कर सकते हैं एक ही टाइम पर। अब आपको अपने फ़ोन को नॉर्मली करना है तो यहाँ सेटिंग पर आ जाना है, देन स्मॉलेस्ट बिट पर क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर इसे काट कर फोर टू ज़ीरो टाइप कर देना है, देन ओके कर देंगे ना तो आपका फ़ोन जैसे पहले था वैसे ही हो जाएगा। नेक्स्ट फीचर्स, आपको यहीं डेवलपर पर आना है, नीचे स्क्रॉल करके आ जाना है। यहाँ मिल जाएगा ओवर राइट फॉर डार्क मोड, इसे ऑन कर लेना है। अब जो एप्लीकेशन डार्क मोड को सपोर्ट नहीं करती है ना, तो वो भी डार्क मोड को सपोर्ट करने लगेंगी। जैसे कि माई जियो डार्क मोड को सपोर्ट नहीं करता है, अगर आप इसे ऑन कर लेंगे ना तो माई जियो भी डार्क मोड को सपोर्ट करने लगेगा। नेक्स्ट फीचर्स, आपको नीचे आना है स्क्रॉल करके, यहाँ पर ना force activity to be resizable को ऑन कर लेना है। अब आप मल्टी एप्लीकेशन चलाते हैं, मतलब कि जो एप्लीकेशन स्प्लिट स्क्रीन को सपोर्ट नहीं करती है ना, तो वो भी यहाँ पर सपोर्ट करने लगेंगी अगर आप इस फीचर्स को ऑन कर लेते हैं तो। नेक्स्ट फीचर्स, आपको यहीं डेवलपर ऑप्शन पर आना है, देन नीचे आ जाना है। यहाँ मिल जाएगा मोबाइल डेटा ऑलवेज एक्टिव, तो इसे ऑन कर लेना है। अब देखो यहाँ पर आपका मोबाइल डेटा भी ऑन रहेगा और वाईफाई भी ऑन रहेगी। और आप कोई भी मूवी वगैरह डाउनलोड कर रहे हैं और जैसे ही वाईफाई बंद होती है ना, तो वो मूवी बीच में ही रुक जाती है, मतलब कि डाउनलोडिंग बंद हो जाती है और हमें शुरू से फिर उसे डाउनलोड करना पड़ेगा। बट आपने इस फीचर्स को ऑन करके रखा है ना, मोबाइल डेटा ऑलवेज एक्टिव वाले को, तो ये जैसे ही वाईफाई बंद होगी तो ऑटोमेटिक ही स्विच कर देगा ये आपके मोबाइल डेटा में, तो इससे डाउनलोडिंग बीच में ही नहीं रुकेगी। तो काफ़ी यूज़फुल रहेगा ये फीचर्स, तो आप इसे भी यूज़ कर कर देखिएगा। नेक्स्ट फीचर्स यही मिल जाएगा आपको शो सरफेस अपडेट। देखो मैं आपको इसे ऑन करके दिखाती हूँ, तो ये मोबाइल कुछ इस टाइप से होने लगेगा, मतलब कि ना ये कुछ कलर वगैरह आने लगेंगे, ऐसा लगेगा कि फ़ोन ख़राब हो गया है। आप इसे ऑन करके ना अपने दोस्त को दे देना, फिर वो तो डर जाएगा कि ये फ़ोन कैसा हो गया, मतलब मेरे से बिगड़ गया है। कुछ ऐसा अजीब टाइप का आपका फ़ोन होने लगेगा। अगर आपको किसी से प्रैंक करना है ना, तब आपके लिए फीचर्स बहुत ज़्यादा यूज़फुल रहेगा। फिलहाल तो मैं इसे ऑफ कर देती हूँ। नेक्स्ट फीचर्स, आपके पास कोई भी मैसेज वगैरह आएगा ना, तो आप यहाँ पर एक बबल आ जाती है, बबल पर क्लिक करके आप मैसेज का रिप्लाई दे सकते हैं। आपको यहाँ मैसेज एप्लीकेशन को ओपन करने की ज़रूरत भी नहीं है, आप डायरेक्टली यहाँ से रिप्लाई दे पाएंगे। तो इसके लिए आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है, देन नोटिफिकेशन पर आकर नीचे ये बबल्स मिल रहा है, यहाँ पर क्लिक करके इसे ऑन कर लेना है। अब आप यहाँ पर देखो कुछ इस टाइप से बबल्स आ जाएगी। जब भी कोई मैसेज आएगा ना तो इस टाइप से बबल्स आ जाएगी, आप वहाँ पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आप यहाँ से रिप्लाई दे सकते हैं उस मैसेज का। और हाँ, ये जो फीचर्स है ना वो मैसेज एप्लीकेशन में ही बस काम करता है। नेक्स्ट फीचर्स, आप इस फ़ोन की फ़ोटो वीडियो वगैरह को टीवी में चलाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नोटिफिकेशन पैनल पर आना है, देन यहाँ से ना स्मार्ट मिररिंग पर क्लिक कर देना है। अब जो भी डिवाइस होगी ना आपकी टीवी का नाम वगैरह आ जाएगा, जैसे यहाँ पर आ गए सैमसंग फोर सीरीज, और ऑटोमेटिक ही वो कनेक्ट हो जाएगा। बट इसके लिए आपको पहले वाईफाई को ऑन कर लेना है, देन अब जो भी आपकी टीवी वगैरह होगी वो ऑटोमेटिकली यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगी। अब चलिए, आपने टीवी से कनेक्ट तो कर लिया है अपने फ़ोन को, बट आप वहाँ पर क्या दिखाना चाहते हैं क्या नहीं दिखाना चाहते हैं, इसके लिए आपको सेटिंग पर आकर सर्च करना है स्मार्ट मिररिंग, यहाँ आपको आ जाना है। अब आप यदि वीडियो मिररिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक कर देना है। देन आप फ़ोटो मिररिंग करना चाहते हैं तो यहाँ से फ़ोटो कर सकते हैं।
म्यूजिक वगैरह भी आप वहाँ पर प्ले कर पाएंगे। नेक्स्ट फीचर्स गाइस, आप जब भी बच्चों को ना फ़ोन यूज़ करने के लिए देते हैं, यूट्यूब ओपन करके दे देते हैं ना, तो वो यूट्यूब तो देखते ही हैं, बाकी अदर सेटिंग वगैरह छेड़ते हैं, कहीं भी ऐसा चले जाते हैं और सेटिंग वगैरह गड़बड़ कर देते हैं। तो इसके लिए आप जब भी बच्चों को फ़ोन देना तो एक फ़ीचर्स को इनेबल करके देना, इससे आप बच्चे कभी भी सेटिंग वगैरह नहीं छेड़ पाएंगे फ़ोन की। तो आपको यहाँ सेटिंग पर आ जाना है, देन सर्च कर लेना है ऐप पिनिंग, क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर इसे ना ऑन कर लेना है। अब देखो, आप जिस भी एप्लीकेशन को अपने बच्चों को दे रहे हैं ना, वहाँ पर आपको रिसेंटली पर आ जाना है। जैसे ये यूट्यूब पर आ गए हम, यहाँ पर क्लिक करके आपको पिन के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। अब ये जो एप्लीकेशन है ना वो पिन हो गई है। अब ऐसा साइड से करेंगे तो ये बैक भी नहीं होगा, इस साइड से भी नहीं होगा, या फिर आप रिसेंटली में जाना चाहें तो रिसेंटली पर भी नहीं जा पाएंगे। अब आपके बच्चे सिर्फ यूट्यूब ही बस यूज़ करेंगे, बाकी अदर सेटिंग वगैरह नहीं छेड़ेंगे। अब आपको अपनी नॉर्मली स्क्रीन पर आना है ना, अगर आप गेस्चर मोड पर हैं तो कुछ इस टाइप से करेंगे तो आप नॉर्मली स्क्रीन पर आ जाएंगे। यदि यहाँ पर बटन वाला है ना तो उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, देन बैक बटन और मेन्यू बटन पर दोनों में एक साथ प्रेस करना है, मतलब होल्ड करके रखना है। उसके बाद आप ऑटोमेटिकली अपनी नॉर्मली स्क्रीन पर आ जाते हैं। तो कुछ इस टाइप से आप अपने बच्चों को नेक्स्ट फीचर्स, आपको डेवलपर ऑप्शन कैसे इनेबल करना है तो इसके लिए सेटिंग पर आ जाना है, देन नीचे अबाउट डिवाइस पर आना है। यहाँ पर आपको ना सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर आ जाना है। अब ये जो बिल्ड नंबर देख रहे हैं ना आप, यहाँ पर आपको 4 बार टैप करना, 1 2 3 4। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा ऑलरेडी आ गया है क्योंकि हमने पहले ही डेवलपर ऑप्शन इनेबल कर लिया है। तो कुछ इस टाइप से आप डेवलपर ऑप्शन को इनेबल कर लेना। फिर मैंने जो सारे फीचर्स बताए हैं आप उन्हें अप्लाई कर सकते हैं। सो गाइस, ये रहे इस फोन के top 10 features. वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अभी आप ये जो रिंग लाइट देख रहे हैं इसे मैंने कैसे अप्लाई किया है तो इसकी वीडियो मैंने पहले ही बना दी है टॉप 30 प्लस फीचर्स वाली वीडियो, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगी, आप वहां से जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। चलिए, आपको वीडियो ये कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी नहीं भूलना। अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video.